दोस्तो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं लवली इनू टोकन के बारे में क्योंकि उसके रिगार्डिंग एक बहुत ही बड़ा कन्फ्यूजन चल रहा है तो इस वीडियो में इस confusion को हम लोग clear करने वाले हैं और उससे पहले हम market का थोड़ा analysis कर लेते हैं देख लेते हैं market में क्या चल रहा है और काफी हद तक market ने अभी recover किया है और बहुत से mostly token है जो mostly coin है दोस्तो alt coin है सबने recover करना शुरू किया है और अगर हम global crypto market की बात करें तो total global crypto market cap है जो 1.76 trillion है और जो अभी 5.626% जो अप में चल रहा है profit में चल रहा है और अगर हम यहां पर lovely inu को open करें दोस्तों तो देखते हैं कि lovely inu अभी क्या परतर्शन कर रहा है और lovely inu का price कहां तक गया हुआ है और क्या इसके holders हैं यह सब हम इस वीडियो में चेक करने वाले हैं और इसके holders fake हैं यहां real हैं यह सब हम इस वीडियो में चेक करेंगे तो मैं हूँ आपका दोस्त Tariq James और स्वागत करता हूँ आपका मेरे YouTube चैनल All Ethical ग्यान में थैंक्स करता हूँ धन्यवाद करता हूँ आपका मुझे support करने के लिए videos को like और channel को subscribe करने के लिए और दोस 24 गंटे का trading volume है आप लोग देख सकते हैं वो अभी 61.26% माइनस में है और अगर हम holders की बात करें दोस्तों तो holders को लेकर तो इसने धूम मचाई है और इस वीडियो में हम लोग इसी चीज़ को verify करेंगे कि इसके holders असली है या नकली है तो यहाँ पर आपको यह holder दिखा रहा ह 85254 holder और एक दम से holder बढ़ने की वज़ा कारण कुछ भी इन्होंने mention नहीं किया है कहीं पर भी कुछ नहीं बताया है ना तो टेलेग्राम में ना ट्वीटर में सो हम लोग इसी चीज़ को देखते हैं इस वीडियो में कि कहां तक यह बात ठीक लगती है कि इसके holder सच मुछ म इतने बढ़ रहे हैं तो एक दो बातों को मैं आपके सामने रखूंगा लेकिन अभी sure नहीं कर सकते दो बातों को मैं आपके सामने रखूंगा तो हमें जाना होगा एक बार dextool.io के उपर और वहां पर हम लोग चेक करते हैं कि इसके holders कितने हों के लिए आपको type करना होगा dextool.io और आपका pair explorer यहां पर open होने वाला है दोस्तों आप लोग देखिए भी तो हम आ चुके हैं pair explorer के उपर dextool.io के उपर और यहां पर bse already selected है अगर आपका select ना हो तो आप लोग इसको select करें bse और यहां पर हम लोग type करेंगे second वाले में lovely inu तो सबसे उपर वाला pair हम उठा लेते हैं और यहां पर हम लोग देखेंगे कि अभी जो dextool है यह lovely inu का क्या data show करता है lovely inu का जो dextool.io के उपर है जो holders कितने आपको दिखाई देते हैं तो उसके बाद दोस्तों आपको यहां पर click करना है arrow को निशे करना है और यहां पर जब आप देखते हैं तो इसके holder आपको दिखेंगे 47,754 holder so अभी हम इस चीज़ को final नहीं करते हैं हो सकता है कुछ developers की अभी problem चल रही हो developers यहां पे upload ना कर रहे हो ठीक है अभी developers ने upload ना किया इसलिए यह data यहां पर proper आपको दिखाई नहीं दे रहा है 85,000 holder यहां पे आपको नहीं दिखाई दे रहे हैं यहां पे आपको पुराने व होते हैं वापिस coin market cap के उपर पहली बात दोस्तों मैंने आपको no down cry है कि जो dex tool में इसके holder है वो उतने ही है जितने पहले थे और जो इसके real holder है 47,000 दोस्तों कुछ हैं जो भी दिखाई दे रहे हैं वाँ पे 700 कुछ हैं 200 कुछ हैं और दूसरी बात दोस्तों जो मैं आपको बताना शाहता हूं कि watch list की watch list में 21,490 लोगों ने इसको add किया है और पहले भी 20,000 ही थे इसके holder एकदम से जब increase हुए है उसके पहले की बात है पहले भी जो watch list में लोगों ने एड़ किया था 21,490 लोगों ने ही इसको watch list में एड़ किया हुआ था तो यहां पर कुछ तो confusion हो रहा है दोस्तों और कुछ तो जमेला लग रहा है लवली इनू की तरफ से की हो सकता है लवली इनू कुछ बड़ा scam करने पर है लेकिन अभी हम इसके उपर shorty नहीं करते हैं और इस चीज़ को अभी final भी नहीं करते हैं इसके उपर पकी महर नहीं के लिए otherwise दोस्तों मैं तो अपने लवली इनू sell करूँगा और मैंने पहले भी बहुत से लोगों को कहा है कि भाई जो लवली इनू को hold करने के लिए और वो लोग अभी मुझे गालियां भी देंगे कि भाई पहले तो hold करने के लिए बोला भाई तो पहले की बात ये थी प लवली इनू के holders अगर यहां पर watch list भी बढ़ती ठीक है तो भी हम सोच सकते थे कि जो लवली इनू के holders बढ़े हैं real holder है क्योंकि 85,000 लोगों ने अगर इसमें invest किया है तो मातर उसमें से 20,000 लोग इसको watch list में add कर रहे हैं तो ये बात कहीं ना कहीं हमें खप नहीं रही है हम पच नहीं रही है दोस्तों digest नहीं हो रही है और दूसरी बात जो है dex tool के ओपर जो इसके holders हैं वो 47,000 जो पहले वाले थे दोस्तों जो real holder थे तो अभी मैं भी ये नहीं बोलता हूं कि इसके जो fake holder है ठीक है जी लेकिन इस चीज़ को लेकर आप थोड़ा alert रहे है थोड़े exchange के ओपर transfer कर लें कि ऐसी कोई भी news आए तो आप फटाक से अपने जो lovely inu sell कर सकें और आपका जितना पैसा बच सकता है बचा सकें तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है इंटरस्टिंग लगी है तो प्लीज आप वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सकें थाइंक्यू स्वामट